गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज सेकंड ऑफ मार्च 2023 और हम लोग करेंगे the Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है जितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक पढ़ेंगे जरा देख लेते हैं एक बार। इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस, ये एक न्यू इनिशिएटिव है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेने वाली है। इसका हेडक्वार्टर भी इंडिया में होगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस आपने पहले जरूर पढ़ा होगा, सुना होगा, तो उसके ही आ, मतलब एक कॉन्टेक्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। इसके बारे में बात करेंगे। अच्छा टॉपिक है, खासकर प्रीलिम्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा पीएम जनमन योजना के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे क्योंकि इसके अंदर कुछ इश्यूज हैं। पहले भी हम लोगों ने जब बजट आया था उस समय इसी स्कीम की अनाउंसमेंट की गई थी। अब थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ेंगे हल्का सा, क्योंकि इसके अंदर कुछ इश्यूज जो है वो गवर्नमेंट ने फाइंड आउट किए हैं। उसके अलावा एमसीसी यानी कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में बात करेंगे क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पॉलिटिकल पार्टीज को कुछ खास इंस्ट्रक्शंस दी हैं और क्योंकि भी इलेक्शंस होने वाले हैं, कई स्टेट्स में भी होंगे और सेंटर में भी होंगे ऑफ कोर्स जनरल इलेक्शंस, तो इसीलिए मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जरूरी है। ये टॉपिक मेंस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा डेथ पेनल्टी इंडिया में जो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम पिछले पाँच छः साल के अंदर जो सिनेरियो हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। बच्चन सिंह केस के बारे में बात करेंगे, मनोज केस के बारे में बात करेंगे और डेथ पेनल्टी की कुछ स्टैट्स के बारे में बात करेंगे और इंडिया में डेथ पेनल्टी को लेके कौन कौन से इश्यूज हैं, जो प्रिजनर्स हैं यानी कि जो कन्विक्ट्स होते हैं जिनको डेथ पेनल्टी दी जाती है वो कौन कौन से इश्यूज फेस करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। अच्छा टॉपिक है मेंस के पर्सपेक्टिव से, तो इसको हम लोग थोड़ा यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए जी, बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे। और India to establish international alliance to protect big cats. जब बिग कैट की बात करती है तो हम लोग क्या बोलते हैं? बिग कैट का मतलब होता है tiger, lion, leopard, snow leopard, puma, jaguar और चीता। ठीक है, tiger, lion, leopard, snow leopard, puma, jaguar और चीता, इन इनको बोलते हैं बिग कैट्स। ठीक है, अब इसके अंदर एक्चुअली कैट नहीं है क्योंकि वो स्मॉल कैट है, ये सारी बिग कैट्स हैं। तो इन तो इंडिया की जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है उन्होंने अभी फाइनली प्लान तैयार कर लिया है और हम लोग सेटअप करने वाले हैं इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। इसके अंदर उन सभी कंट्री को हम लोग इंक्लूड करेंगे जहां पे बिग कैट्स पाई जाती हैं। मतलब हम इंक्लूड नहीं करेंगे, ये वॉलंटरी है, अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो कर सकते हैं। दुनिया में 96 कंट्री लगभग ऐसी है फिलहाल जहां पे किसी ना किसी तौर पे कोई ना कोई इनमें से कोई ना कोई बिग कैट पाई जाती है। अभी ये जो इनिशिएटिव है इसके लिए 16 कंट्रीज ने ऑलरेडी अपना रिटर्न कॉन्सेंट भी दे दिया है और धीरे धीरे इसके अंदर डेफिनेटली और भी कंट्री जुड़ती चली जाएंगी। लेकिन इंडिया ऐसा कर क्यों रहा है? इसका हेडक्वार्टर वगैरह इंडिया में होगा क्योंकि इनिशिएटिव इंडिया ने लिया है और हम लोगों ने तो इसके लिए ऑलरेडी 150 करोड़ रुपीस दे भी दिए हैं, बट क्यों कर रहे हैं? इसका सीधा सीधा सा पर्पज ये है कि भाई जो बिग कैट कंट्रीज हैं, यहाँ पे इन बिग कैट्स की पॉपुलेशन लगातार डिक्लाइन हो रही है और इंडिया को एक्सपर्टीज है बिग कैट वाले केस में, क्योंकि हमारे यहाँ पे देखिए आपने टाइगर की पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा ग्रो कर गई है, इवन लायंस की पॉपुलेशन ग्रो कर गई है, स्नो लेपर्ड भी हमारे यहाँ पे अच्छी खासी पॉपुलेशन है। तो जो big cat big cat India में पाई जाती है हम उसका अच्छे से कंजर्वेशन कर रहे हैं, लेकिन हर कंट्री दुनिया में ये सब नहीं कर पा रही है। तो हम चाहते हैं कि जो वो रिसोर्सेज हैं, जो इंडिया के पास जो एक्सपर्टीज है, जो इंडिया प्रैक्टिस करता है या कुछ दूसरी कंट्री जो अच्छी प्रैक्टिसेस करती हैं, उनको एक साथ लेके आए। साइंटिफिक कोऑर्डिनेशन हो, कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन के बीच में आपस आपस में कोऑर्डिनेशन हो, राइट, वो सब हम लोग यहाँ पे करें। नेटवर्क बनाएँ, बहुत ज़रूरी है, राइट। उसके अलावा कुछ लोगों को स्किल प्रोवाइड करवाएँ, जो जो लोग इस फील्ड में काम करते हैं उनको नई नई प्रैक्टिस से इंट्रोड्यूस करवाएँ, वो रिसर्च करें, डेवलपमेंट करें इस फील्ड में, वाइल्ड लाइफ की प्रॉपर तरीके से मॉनिटरिंग करें, इवन जो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं वहाँ के आसपास जो कम्युनिटीज़ रहती हैं उनको भी ट्रेन करें कि कैसे आप जो है बिग कैट के साथ प्रॉपरली रह सकते हो, कैसे आप इनको कंजर्व कर सकते हो अपने लाइवलीहुड को सिक्योर करते हुए, वो सब चीज़ हम लोग कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है इंडिया ये ये अलायंस बनाने का प्लान बनाया है और लेट्स सी इसके अंदर डेफिनेटली और भी कंट्री जुड़ती चली जाएंगी। फिलहाल 16 कंट्रीज ने अपना रिटन कॉन्सेंट यहाँ पे दे दिया। Centre's housing scheme for the tribal group facing hurdles due to lack of accurate data. तो बजट के अंदर इस स्कीम को लॉन्च किया गया था जिसके अंदर अराउंड 24,000 करोड़ रुपीस जो है वो इस स्कीम के अंदर दिए गए थे। आ, लेकिन इस स्कीम के अंदर अभी जो है कुछ इश्यूज चल रहे हैं। इश्यूज क्या हैं वो बारे में बात करेंगे, स्कीम क्या है उसके बारे में बात करेंगे। पहले थोड़ा सा स्कीम देख लेते हैं। स्कीम का पूरा मतलब है पीएम जनमन, इसका पूरा मतलब होता है प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महा अभियान, ठीक है। इसके अंदर हम लोग कई सारी चीजें करने वाले हैं, जैसे housing, road connectivity, pipe water, mobile medical units, hostel constructions, anganwadi facilities, skill development. उसके अलावा मेडिकल फील्ड में आयुष की जो वेलनेस सेंटर्स हैं वो वहाँ पे एस्टेब्लिश करने हैं ट्राइबल एरियाज के अंदर। खासकर फोकस किसके ऊपर रहेगा, पीवीटीजीज के ऊपर फोकस रहेगा। वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड करवानी है ताकि एम्प्लॉयमेंट बढ़ाई जा सके। ये कुछ हम लोगों को यहाँ पे करना था। हालांकि इसके अंदर जो 24,000 के आसपास जो, जो बजट दिया गया है उसमें से 80% जो बजट है वो कहाँ जाएगा, वो हाउसिंग में जाएगा और रोड कनेक्टिविटी में जाएगा। अब चलिए ठीक है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हाउस किसके लिए बनाए जाएंगे? ऑफ कोर्स जनजाति के लिए बनाए जाएंगे, लेकिन उनको आइडेंटिफाई करने में बड़ी दिक्कत आ रही है। हमें एक्चुअली अपने यहाँ पे जो पीवीटी जनजाति हैं उसकी एग्जैक्ट पॉपुलेशन पता ही नहीं है।
शुरुआत में जब ये मशीन ये स्कीम चलाई गई थी तो ऐसा आइडिया लगाया गया था कि जो अपने पास जो डेटा है ना पीएम पीएम गति पोर्टल के अंदर में, उस डेटा का हम लोग यूज़ करेंगे। और स्टेट गवर्नमेंट्स को पंद्रह फरवरी तक का टाइम दिया गया था कि भैया आप अपने वहाँ पे सर्वे करके हमें बताइए कि कितनी वहाँ पे पॉपुलेशन है, और पीएम जो गति पोर्टल स्कीम है हम लोग इसका यूज़ कर लेंगे। जो सेवेंटी फाइव ट्राइब्स है इंडिया में पीवीटीजीज, ठीक है, जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, मतलब ट्राइबल ग्रुप्स में भी सबसे ज़्यादा जो वल्नरेबल होते हैं उन्हें पीवीटीजीज कहते हैं। उड़ीसा में बहुत सारे हैं, MP, Andaman and all that. ये डेटा कलेक्ट करने की बात कही गई थी, लेकिन डेटा के अंदर बड़े इश्यूज आ रहे हैं। पहले कह रहे थे कि भैया ट्वेंटी लाख हैं, ट्वेंटी एट लाख, फिर वो पॉपुलेशन इंक्रीज होके जो है थर्टी सिक्स लाख हो गई, फिर इंक्रीज होके लगभग फोर्टी फाइव लाख हो गई, और अभी और भी बढ़ते चले जा रहे हैं। मध्य प्रदेश ने तो ये पाया है कि जो सेंट्रल जो डेटाबेस है, बहुत सारे पीवीटीज उन गाँवों से बाहर रहते हैं जहाँ पे सेंटर का डेटाबेस है। उड़ीसा ने भी यही पाया है, क्योंकि पीवीटी जो है ना, पीवीटीजी सबसे वल्नरेबल है। अब इनके पास अपनी खुद की लैंड तो है नहीं कि ये एक जगह सेटल्ड रहते नहीं हैं, तो यूजुअली माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे एम्प्लॉयमेंट के लिए जाते रहते हैं। तो इनकी एग्जैक्ट पॉपुलेशन को फाइंड आउट करना, एग्जैक्ट लोकेशन को फाइंड आउट करना, वो बड़ी दिक्कत आ रही है, जिसकी वजह से जो टारगेट दिया गया था, मतलब पच्चीस फिफ्टीन ऑफ फेब तक जो टारगेट दिया गया था वो था टू पॉइंट फाइव लाख बेनिफिशरीज का, लेकिन क्योंकि सरकार के पास प्रॉपर डेटा ही नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट फाइव लाख हाउसेस को ही सैंक्शन किया गया है। तो ये है कुछ इश्यूज। ठीक है, अब लेट्स सी इसको कैसे सरकार फाइंड आउट करती है, स्टेट्स को या थोड़ा और समय दिया जाएगा या फिर गवर्नमेंट प्रॉपर तरीके से हाउस टू हाउस सर्वे दोबारा से करेगी, वो देखना बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। बट यस, फिलहाल थोड़ा सा इस स्कीम के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशियंट है। ठीक है जी, चलिए, do not make appeal on the basis of caste, religion, election commission ने पार्टीज को कहा है। अब इलेक्शन होने वाले हैं, कई स्टेट्स में भी होंगे, जनरल इलेक्शन भी होंगे, तो देश में माहौल कैसा बनेगा? पॉलिटिकल रैलीज का माहौल बनेगा। पॉलिटिकल रैलीज आजकल, मतलब पॉलिटिकल कैंपेनिंग सोशल मीडिया पे भी होती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे भी होती है, यूट्यूब पे और फिजिकल फॉर्मेट में हर जगह पॉलिटिकल रैलीज, पॉलिटिकल कैंपेनिंग हम लोग करते हैं। और अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में क्या रहता है कि जब भी इलेक्शंस होते हैं तो कास्ट को लेके, रिलीजन को लेके, जेंडर को लेके, इतिहास को तरोड़ मरोड़ के दिखाना, वो एक बहुत पाकिस्तान को फालतू में हर चीज़ में इंक्लूड कर देना, इस तरह की चीज़ें हमारे यहाँ पे बहुत होती हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को भी इस बात का पता है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि देखो भाई, कास्ट और रिलीजन के बेसिस पे आप कैंपेनिंग मत करें, ये उन्होंने कहा है। एमसीसी जो होती है, यानी कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता है, उसका वायलेशन ना करें, डायरेक्टली भी ना करें और इनडायरेक्टली भी ना करें, ये आपके लिए ठीक नहीं होगा। ऐसा उन्होंने साफ साफ कहा है कि म्यूचुअल हेट्रेड मत फैलाएँ, समाज के बीच में टेंशन क्रिएट मत करें, कम्युनिटी के बीच में नफरत पैदा मत करें, लैंग्वेज के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे, वो मत करें आप लोग, आप इसे अवॉइड करें। कोई भी ऐसी फॉल्स स्टेटमेंट ना दें जिसका एक फैक्चुअल आधार ना हो। फालतू में मुंह उठा के कुछ भी बोल दिया, ऐसा नहीं बोलना भाई आपने, ठीक है। उसके पीछे कोई फैक्ट हो, प्रॉपर फैक्चुअल बेसिस पे बोलें। पर्सनल अटैक मत करें, किसी की प्राइवेट लाइफ में क्या चल रहा है वो आपको अटैक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, पब्लिक एक्टिविटी में आप जो करते हो, आप एक पब्लिक पब्लिक फिगर हो, आपने कोई स्कीम गलत चलाई है, इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ है, कुछ उस करप्शन हुआ है, वो आप बात कर सकते हैं। प्राइवेट लाइफ के बारे में आप बात नहीं कर सकते। उसकी उस उसके बेटे के साथ अच्छी नहीं बनती, उसकी बीवी छोड़ के भाग गई, और उसकी पर्सनल चीज़ें ना, वो अटैक मत करें। पर्सनल लो लेवल अटैक तो बिल्कुल भी ज़्यादा अवॉइड मत कर, अवॉइड करना है आपको। जो आप न्यूज़पेपर वगैरह के अंदर एडवर्टीजमेंट देते हो, ठीक है, उसको अवॉइड करें, क्योंकि वो देखने में तो ऐसा लगता है कि न्यूज़ आइटम है, लेकिन होती एक्चुअल में एडवर्टीजमेंट है। तो ये नहीं होना चाहिए, राइट। तो अब जैसे मान लो आप इसी को देख लो, ये न्यूज़ यहाँ पे है, अब ये किसी के पॉलिटिकल पार्टी का एडवर्टीजमेंट है या फिर ये न्यूज़ है। अब दिखने में तो ऐसा लग रहा है कि न्यूज़ है, तो पॉलिटिकल पार्टीज ऐसे ही करती है। मान लो किसी ने कोई स्कीम चलाई, किसी स्टेट गवर्नमेंट ने या सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई स्कीम चला रखी है, उस स्कीम के तो न्यूज़पेपर के अंदर एक आर्टिकल दिया जाता है जिसमें उस स्कीम के पॉजिटिव इंपैक्ट नजर आते हैं। अब दिखने में तो लग रहा है कि भैया न्यूज़ है, लेकिन एक्चुअली होती हुई एडवर्टीजमेंट है। पढ़ने वाले को तो ऐसा लगेगा अरे वाह, गवर्नमेंट ने स्कीम चलाई, कितने बेनिफिट हुए, तो उस वो उसका जो वोटिंग का जो डिसीजन मेकिंग पावर है उसको इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें आप अवॉइड करें, ऐसा उन्होंने कहा। तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता क्या है? तो कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब सीधा सा होता है कि आपको कैसे कंडक्ट करना है, आपको कैसे बिहेव करना है, आपको कैसे बोलना है, और ये नहीं करना है, ये करना है। तो मॉडल कंडक्ट बेसिकली होता है डूज एंड डोंट्स, आप जो है इस तरह से कह सकते हो, it's a dos and don'ts election के टाइम पे। तो it's a set of norms and principles. Norms मतलब क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है, प्रिंसिपल्स के जिसके बेसिस पे आपको काम करना है, जो कि पॉलिटिकल पार्टी को गाइड करता है during the time of elections. और ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है बनाया जाता है जब पॉलिटिकल पार्टी सारी आपस में हाँ कर देती हैं उस चीज़ के लिए, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये इंश्योर करता है कि हर पॉलिटिकल पार्टी इसको फॉलो करे ताकि देश में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो सकें, under article 324 of the constitution of India, ठीक है। MCC ensure that the official machinery of the election purpose is not misused. सीधी सी बात है, आप सरकारी व्हीकल्स का यूज मत करिए, सरकारी हेलीकॉप्टर का यूज मत करिए, सरकारी मशीनरी का यूज मत करिए, जो सरकारी न्यूज़ चैनल्स हैं आप उनका मिसयूज मत करिए। ये सब गवर्नमेंट मशीनरी ही तो होती है। तो model code of conduct ensure करता है कि जो पॉलिटिकल पार्टी पावर में है वो इनका मिसयूज ना करे।
इलेक्टोरल ऑफेंसेस ना करें, मैल प्रैक्टिसेस ना करें, करप्ट प्रैक्टिसेस ना करें, वो सब आपको अवॉइड करना चाहिए। और ये कब शुरू होता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट? ये शुरू होता है जिस दिन इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाती है, उससे नेक्स्ट डे ये शुरू हो जाता है। लोकसभा का जब इलेक्शन होता है तो पूरे देश में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाता है, from Kashmir to Kanyakumari. General election जब लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट्स में होते हैं तो पूरे स्टेट के अंदर अप्लाई होता है, ऑब्वियसली बात है। यस। जब बाई इलेक्शंस होते हैं, बाई इलेक्शन किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी में होता है तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में ही लगता है, बाहर नहीं लगता है। तो ये होता है थोड़ा सा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। क्या क्या प्रोविजन इसके अंदर हो सकते हैं? प्रोविजन सीधी सी बात वही है कि भैया कास्ट के नाम पे हेटेड मत फैलाएँ, ठीक है, रिलीजन के नाम पे मत करें, ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट से प्रोविजंस होते हैं, ठीक है। जो किसी पॉलिटिकल पार्टी के अगर आपको बुराई करनी है ना, तो उसकी पॉलिसी के बेसिस पे करें, उसके प्रोग्राम के बेसिस पे करें, ठीक है, उसके पास्ट रिकॉर्ड के बारे में बात कर सकते हो, पर्सनल चीज़ें मत करें। प्लेसेस ऑफ वर्शिप जैसे टेम्पल्स, मॉस्क, चर्चेज वगैरह, इनको इलेक्शन प्रोपागेंडा के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए कि आप किसी बाबा जी के जाके चरणों में बैठ गए, आप किसी टेंपल में जाके जो है कुछ करने लगे, किसी मॉस्क में जाके आप कुछ अनाउंसमेंट करने लगे, चर्च में जाके आप जाके वोट मांगने लगे, वो सब नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा अगर आप कैंपेनिंग करते हो, रैली करते हो मान लो कोई, उसके लिए अगर आपको एरिया चाहिए कोई, ठीक है, तो वो एरिया आपको परमिशन से ही लेना पड़ेगा वहाँ की जो लोकल पुलिस है, ताकि लॉ एंड ऑर्डर वगैरह प्रॉपर मेंटेन हो सके, शांति कायम रह सके, ठीक है। तो एडवांस में आप नोटिस दीजिए लोकल पुलिस अथॉरिटी को कि भैया देखिए ये जगह हमें चाहिए, यहाँ पे मुझे रैली करनी है, ये मेरा टाइम है, प्लीज़ आप मुझे परमिशन दे दीजिए। परमिशन मिलेगी तभी आप जाके वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। The parties of the candidate should collaborate with the authority of the polling booth to ensure the peaceful elections. There shall there should not be no disturbance, distribution of the food or alcohol outside the polling stations. बात पहले कर लीजिए ना, मतलब आपको किसी को खाना देना है, दारू वारू देना है, पहले दे लीजिए, दो चार दिन पाँच दिन पहले। पोलिंग बूथ के बाहर मत दीजिए, <laughs> मतलब ऐसा ये कहा गया, वहाँ देना नहीं चाहिए ऑफ कोर्स किसी भी लेवल पे, क्योंकि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होता है, है ना। बहुत सारे लोगों तो जब इलेक्शन के अनाउंसमेंट शुरू होती है उसी दिन से पीना शुरू कर देते हैं, और जब तक इलेक्शन खत्म होता है वो वोटिंग देने तक पीते ही रहते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कब इलेक्शन हो गया चला गया। वो लोग तो एकदम पंद्रह बीस दिन महीना भर लगातार टूर रहते हैं। तो वो मत करिए आप लोग, ठीक है, वो तो सही नहीं है, क्योंकि वो आदमी दारू पी के बैठा उसको पता ही नहीं है, उसको सिर्फ ये पता है कि इस बटन पे मुझे दबाना है, मुझे बीप आएगा, मेरा वोट हो जाएगा, उसको सिर्फ इतना पता है, क्योंकि इतने दिन से वो दारू पी रहा है। तो उसको मैनिपुलेट किया गया बेसिकली उसको, है ना, दारू दे के, लालच दे के। तो ये चीज़ें हैं। तो बहुत सारे चैलेंज हैं एमसीसी को लेके। एमसीसी जो है एनफोर्सेबल नहीं है, आप कोर्ट में नहीं जा सकते एमसीसी को प्रॉपरली इंप्लीमेंट करने के लिए, ठीक है। These are just guidelines. तो एक कानून की बैकिंग नहीं है इनके लिए, ये एक बहुत बड़ा इशू है। New forms of electoral malpractices, भैया आजकल तो सोशल मीडिया का ज़माना आ गया है, व्हाट्सएप का ज़माना आ गया है, टेलीग्राम का ज़माना आ गया है, स्नैपचैट का ज़माना आ गया है, तो इन पे लोग कर रहे हैं, नए नए तरीके खोज रहे हैं कैंपेनिंग करने के, वोट मांगने के, ब्राइबरी के नए नए तरीके खोज रहे हैं, राइट। तुम मुझे वोट दो, मैं तुम्हें जो है अपने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर टैग करूंगा, ये भी चल रहा है, पता आपको, सब कुछ चलता है आजकल। बिटकॉइंस के द्वारा जो है पेमेंट दी जा रही हैं, ऑनलाइन फ्रॉड हो रहे हैं, वो सब दिक्कत यहाँ पे है। इवन अगर कभी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वायलेशन अगर होता है तो ये पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के इंस्ट्रक्शंस को मानती ही नहीं है। Lack of power to disqualify the candidate, ideally तो ऐसा ही होना चाहिए था, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास ये पावर होनी चाहिए थी कि अगर कोई candidate model code of conduct को वायलेट करता है तो भैया उसको डिस्क्वालीफाई कर दे, और अगर ये पावर आ जाए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास तो कोई भी उसको वायलेट करेगा ही नहीं, क्योंकि उसको पता है बेटा तुम डिस्क्वालीफाई हो सकते हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये power election commission of India के पास है ही नहीं, जिसकी वजह से वायलेशन पे वायलेशन लगातार होते रहते हैं। आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को डी रजिस्टर नहीं कर सकते, ऐसा कहीं लिखा ही नहीं हुआ कि भैया एक बार पॉलिटिकल पार्टी अगर रजिस्टर हो जाए उसको डी रजिस्टर कैसे करें। और तो आप रिलीजन के नाम पे, लैंग्वेज के नाम पे, जाति के नाम पे कैंपेनिंग करते रहते हो, वायलेशन पे वायलेशन करते रहते हो। आपको भी पता है कि आपका कैंडिडेट ने जीतना नहीं है, लेकिन वो फालतू की कैंपेनिंग कर रहे हैं रिलीजन कास्ट के नाम पे। क्योंकि कई बार पॉलिटिकल पार्टीज क्या होती हैं, ये ऐसी छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टीज बना देती हैं जो उनकी प्रोक्सी काम करती हैं, ये उनके उनके सरेआम काम नहीं करते, उनके साथ प्रोक्सी में काम करते हैं, पर्दे के पीछे से रख के काम करती हैं। इनको ये कोई कैंडिडेट भी नहीं, इनके कैंडिडेट भी ऐसे होते हैं जिनको जीतना नहीं होता है, ये सिर्फ किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के लिए कैंपेनिंग करती हैं उन कैंडिडेट के नाम पे और कास्ट रिलीजन के नाम पे वोट मांगती हैं। ऐसा होता है बहुत बार। तो इन पार्टी को क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ डी रजिस्टर कर सकता है? Answer is no, unfortunately. तो बहुत सारे लैक्यूना है, बहुत सारा लूप होल्स है इस एमसीसी वाले पूरे सिस्टम के अंदर, जिसको दूर होना चाहिए। चलिए, India's burgeoning death penalty crisis, तो आर्टिकल क्या कहता है, थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं एक बार। 2023 में तक इंडिया में there are 561 prisoners on death row, मतलब जिनको डेथ पेनल्टी मिल चुकी है कितने हैं, 561, और ये लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। 2004 के बाद से ये अब तक का सबसे मैक्सिमम है।
इसमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि 55% केस में जो डेथ रो जो क्रिमिनल्स थे उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अक्विट कर दिया गया। अक्विट मतलब उनको रिहा कर दिया गया, निर्दोष साबित कर दिया गया, बाय मतलब उनको रिहा कर दिया गया, छोड़ दिया गया कि भैया जाइए आप लोग, अक्विट कर दिया गया डेथ पेनल्टी से। एक डेटा हमारे पास है जिसे बोलते हैं प्रोजेक्ट 39 ए। उनका यह कहना है कि इंडिया में जितने भी डेथ पेनल्टी दी जाती हैं उसमें से लगभग 87% ट्रायल कोर्ट्स के द्वारा दी जाती हैं। कई केस में तो डेथ पेनल्टी एक दिन में ही दे दी गई। कल क्राइम हुआ, आज जज साहब के सामने कोर्ट आया, जज साहब ने देखा अच्छा मर्डर हुआ है, चलो बेटा तुम्हें भी डेथ पेनल्टी, कोई सुनवाई नहीं, नथिंग। ऐसा भी हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के सामने 10 केस आए जिसमें से सुप्रीम कोर्ट ने एक भी केस के अंदर डेथ पेनल्टी को कंफर्म नहीं किया। हाई कोर्ट से जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो अपील के थ्रू केस आए थे उसमें से सिर्फ एक केस को ही कंफर्म किया गया है। ये डेटा क्या दिखाता है? ये डेटा ये दिखाता है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट डेथ पेनल्टी बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करते हैं, लेकिन जो लोअर कोर्ट्स हैं, जो ट्रायल कोर्ट्स हैं, वो डेथ पेनल्टी पे डेथ पेनल्टी दिए जा रहे हैं। एक बार वो डेथ पेनल्टी दे देते हैं, वो अक्यूज होता है, वो हाई कोर्ट चला जाता है अपील लेके, हाई कोर्ट भी मान लो बाई चांस उसको कंफर्म कर देती है तो वो सुप्रीम कोर्ट चला जाता है। तो ट्रायल कोर्ट के बेसिकली जो जजेस हैं ना, वो टेंशन ले ही नहीं रहे हैं, ना अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं उस केस की फाइल्स देख रहे हैं, ना उसकी मेरिट्स डीमेरिट्स को देख रहे हैं, वो जो अक्यूज्ड आया है ना उसकी मेंटल कंडीशंस देख रहे हैं, उसकी सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस देख रहे हैं, कुछ नहीं देख रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ उसको वो आया केस आएगा, क्राइम देखेंगे और सजा सुना देंगे। क्यों हो रहा है ऐसा? कई सारे रीजन इसके हो सकते हैं। फैब्रिकेटेड एविडेंस जो पुलिस बनाती है, कई बार जो फॉरेंसिक एविडेंस होते हैं उनके साथ भी छेड़खानी की जाती है। जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी कि एफआईआर होती है उसको बहुत बार मैनिपुलेट किया जाता है। ये पुलिस का सिस्टमेटिक फेलियर है, इस तरह से प्रोसिक्यूशन यहाँ पे होते हैं। ट्रायल कोर्ट के जजेस की जजमेंट का फेलियर भी है, जिनकी वजह से ये इतने सारे अक्विटल्स नजर आते हैं। अगर ट्रायल कोर्ट से इतना ही जेन्युइन केस आता तो भाई सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट उनको जो है अक्विट क्यों करते? ऑब्वियसली बात है। तो बहुत सारे इश्यूज हैं। जो एक आदमी को डेथ पेनल्टी आपने दे दी, अब हो सकता है वो सुप्रीम कोर्ट में जाके अक्विट हो जाए, वो एक अलग बात है, लेकिन एक बार अगर आपको डेथ पेनल्टी मिल गई तो फिर तो वो आपके दिमाग में हमेशा यही रहता है कि भाई तुम कभी भी लटकाए जा सकते हो, अनफॉर्चुनेटली।
दे दे जो डेथ जो जिनको डेथ सेंटेंस मिलता है वो जो होते हैं, they are subject to constant violence, ridicule, humiliation within the prisons also. तो समाज, जेल के बाहर तो अलग है, जेल के अंदर भी उनके साथ मारपिटाई होती है। जो नॉर्मल क्रिमिनल्स होते हैं वो जेल के अंदर काम कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, किताबों की एक्सेस होती है, थोड़ा बहुत गेम भी खेल सकते हैं, टीवी देख सकते हैं। लेकिन जो डेथ रो पे होते हैं ना क्रिमिनल्स, उनको कुछ नहीं करने को मिलता, पूरी तरह से आइसोलेटेड रहते हैं। इवन अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वो छोड़ भी दिए जाएँ, हाई कोर्ट के द्वारा छोड़ भी दिए जाएँ, तब भी ये लाइफ लॉन्ग साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट रहता है उनके ऊपर कि तुम्हें मौत की सजा मिली थी। अब दिक्कत ये हो गई है कि कुछ समय से हाई कोर्ट के अंदर भी जो केसेस के डिस्पोजल की जो रेट है वो फिफ्टीन परसेंट डिक्रीज हो गई है। इसका मतलब अब थोड़ा और डिले हो रहा है, तो वो क्राइसिस जो पहले से था और ज़्यादा बढ़ रहा है। इसका एक एग्जाम्पल बड़ा नज़र आता है। टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के अंदर या अ, जो है यरवड़ा जेल महाराष्ट्र में एक पर्सन ने सुसाइड कर लिया था, क्योंकि कई साल से उसका जो अपील थी डेथ सेंटेंस के अगेंस्ट में वो पेंडिंग पड़ी हुई थी। ये चीज़ें जो है यहाँ पे इस तरह से खल- गलत है, जो कि these are some of the issues. अब इन इश्यूज को दूर करने के लिए 1980 के अंदर एक बच्चन सिंह केस हुआ। बच्चन सिंह केस के अंदर जज साहब ने ये कहा कि देखिए, हमारे यहाँ पे जो जस्टिस डिलीवरी सिस्टम है ना, वो किसी को पनिश करने का नहीं है। आँख के बदले आँख, ये हमारा सिस्टम नहीं है। हमारा सिस्टम है रिफॉर्म करने को लेके। जजेस का काम होना चाहिए कि वो ये देखे कि क्या ये जो क्रिमिनल है क्या ये रिफॉर्म हो सकता है। अगर वो ऐसा लगे कि वो जीरो परसेंट चांस है उसको रिफॉर्म नहीं होने के, और अगर वो बाहर आ गया समाज में तो पूरे समाज के लिए खतरा होगा। अगर ऐसी सिचुएशन बन रही है तो आप उसको डेथ सेंटेंस दीजिए। तो बच्चन सिंह केस के अंदर बेसिकली ये कहा गया था कि जो जजेस होते हैं उनको चूज करना पड़ता है लाइफ इम्प्रिजनमेंट और डेथ सेंटेंस के बीच में। अगर किसी क्रिमिनल को अगर आप लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे सकते हो और तो उसको फिर डेथ सेंटेंस क्यों देना? उसको सुनाइए पंद्रह साल की सजा, उसको सुनाइए बीस साल की सजा, पच्चीस साल की सजा। क्यों देना उसको डेथ सेंटेंस? मतलब आपको ऐसा सॉलिड रीजन बताना पड़ेगा कि इसलिए भैया मुझे इसको डेथ सेंटेंस देना पड़ा है। और डेथ सेंटेंस जब दिया जाता है ना, तो ज्यादा फोकस मैंने आपको बताया था क्राइम के ऊपर किया जाता है। मान लो किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, रेप या मर्डर कर दिया, ठीक है, तो ये तो हो गया क्राइम।
तो कोर्ट ने यह कहा बच्चन सिंह केस में कि सिर्फ क्राइम के ऊपर फोकस मत करें कि क्या क्राइम किया है उसके हिसाब से सजा सुनाए। नो, क्राइम के साथ साथ आपको दूसरे फैक्टर भी देखने हैं। क्राइम तो ऑफ कोर्स इंपॉर्टेंट है ही, क्या क्राइम आपने किया है, लेकिन इसके साथ साथ दूसरे फैक्टर को भी आप कंसिडर कीजिए। वो जो आदमी है उसके पर्सनल सर्कमस्टेंसेस कैसे थे, उसकी मेंटल हेल्थ कंडीशन कैसी है, उसकी एज क्या है, वो कैसे समाज में बड़ा हुआ है, बचपन में उसके साथ कहीं मेंटल टॉर्चर हुआ है क्या, वो सारी चीज़ें आप कंसिडर कीजिए। हर चीज़ को प्रॉपर वेटेज दीजिए, तब जाके जो है अपना डिसीजन सुनाइए, अदरवाइज ऐसा डिसीजन मत सुनाए। अगर वहाँ पे zero point zero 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 one percent भी चांस है ना कि उसको लाइफ इंप्रिजनमेंट मिल सकती है, तो उसको लाइफ इंप्रिजनमेंट ही दी जानी चाहिए। Death sentence should be the last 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 resort. ये जो है जज साहब ने उस केस में कहा था। लेकिन ये 1980 का केस है। इसके केस के बाद भी कुछ खास इंपॉर्टेंट चीजें नहीं हुई। जब वो नहीं हुआ तो फिर फिर एक और केस आया, Manoj and others versus state of Madhya Pradesh. इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि अभी फ्यूचर में जो भी डेथ पेनल्टी दी जाएँगी उसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनाई जाएगी। वो बेंच जाके जो है उस केस के अंदर देखेगी, ठीक है, ये देखेगी कि जो सेंटेंस दिया गया है वो फेयर है कि नहीं। Medical experts, health experts, prison के अंदर जो एक्सपर्ट्स हैं, जो प्रोबेशन ऑफिसर्स हैं, जो साइको एनालिसिस्ट करते हैं, उन सबकी रिपोर्ट देखी जाएगी। उन सबकी रिपोर्ट देखने के बाद ये देखा जाएगा कि यार ये आदमी रिफॉर्म हो सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो रिफॉर्मेशन है वो हमारे जस्टिस डिलीवरी सिस्टम का एक बहुत इंटीग्रल पार्ट है। अगर एक आदमी पश्चाताप कर रहा है क्राइम करने के बाद, अगर ऐसा लगता है कि ये रिफॉर्म हो सकता है, even if there is a very slight chances of reformation, तो उसको जो आप लाइफ सेंटेंस दे सकते हो, डेथ सेंटेंस देने की कोई जरूरत नहीं है। और हर कोर्ट को, चाहे वो ट्रायल कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, इवन सुप्रीम कोर्ट भी क्यों ना हो, ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेंगी। उसमें प्रोबेशन ऑफिसर की रिपोर्ट, हेल्थ एक्सपर्ट की रिपोर्ट, जो साइकोएनालिसिस्ट करते हैं उनकी रिपोर्ट, वो सब देखिए, तब जाके जो है उस डिसीजन पे आप पहुंचिए। हालाँकि लोकल लेवल पे अभी भी ये सब नहीं हो रहा है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन यही है कि इंडिया में मोस्टली लोग जो जिनको डेथ सेंटेंस मिला हुआ है या लाइन में लगे हुए हैं, वो बहुत पुअर बैकग्राउंड से आते हैं, बहुत महँगे महँगे वकील कर नहीं सकते हैं, इसीलिए वो ट्रायल पे चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। और हाई प्रोफाइल जजेस, जो लॉयर्स होते हैं वो आप कर नहीं पाते हो, समस्या यहाँ से शुरू हो जाती है।
तो मनोज केस के बावजूद भी उतना कुछ खास यहाँ पे हो नहीं पाया अनफॉर्चुनेटली, बट होना चाहिए। तो ये जो है इस आर्टिकल के अंदर कहा गया है। बस आज के अंदर आर्टिकल ये बहुत हैं। तो thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।